स्वागत है आप सभी का prepbuddy पे। मैं हूं Vishakha Tripathi और आज हम बात करने वाले हैं Delhi University Entrance Test के बारे में कि अगर आपको MSc microbiology के लिए Delhi University में एडमिशन चाहिए तो उससे क्या eligibility criteria है, syllabus क्या है, ये चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं, शुरू करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी से कि आपको Delhi University में, अ, MSc microbiology में एडमिशन के लिए क्या चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये course जो है MSc microbiology, ये दोनों होता है, यानी कि मेरिट बेस्ड भी होता है और entrance बेस्ड भी होता है। लेकिन मेरिट सिर्फ और सिर्फ Delhi University के लिए होता है, ठीक है, और entrance सबके लिए होता है। तो आइए देखते हैं कि एलिजिबिलिटी entrance कैटेगरी में इसकी क्या है। तो अगर हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी इन entrance कैटेगरी, तो यहाँ पे course की रिक्वायरमेंट अलग होगी, यानी कि ये कैटेगरी जो है ये entrance के लिए course की रिक्वायरमेंट होगी बीएससी जनरल और बीएससी ऑनर्स और equivalent upgraded under graduate degree in any branch of life sciences, medical sciences और any branch of biology. Okay, तो ये यहाँ पे course रिक्वायरमेंट है इसकी कि आपको आपका जो U.G का डिग्री हो वो बीएससी हो, ठीक है, बीएससी जनरल हो या बीएससी ऑनर्स हो या कोई भी ब्रा-, ब्रांच से हो, अ, साइंस के, बायो के। ओके, तो ये, और यहाँ पे इसके मार्क्स के रिक्वायरमेंट आप देखेंगे तो 60% और above marks in qualifying exam और इक्विवेलेंट ग्रेड। ओके, तो यानी आपका यहाँ पे मार्क्स की रिक्वायरमेंट क्या है, 60% प्लस। ओके, तो आपको ध्यान रखना है कि आप इसके लिए एलिजिबल तभी हैं जब आपके अंडर ग्रेजुएट में, अंडर ग्रेजुएशन में आपके 60% प्लस, अ, परसेंटेज हो। ओके, फिर बात करते हैं एलिजिबिलिटी इन मेरिट कैटेगरी। तो मेरिट कैटेगरी में आप यहाँ पे course की रिक्वायरमेंट देखेंगे कि बीएससी ऑनर्स चाहिए in microbiology from University of Delhi after 10+2+3। Okay, यानी कि आपका U.G का Delhi University से अगर आप ऑलरेडी U.G में हैं Delhi University से तो आपको मेरिट बेस्ड पे वहाँ पे आसानी से एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पे मार्क्स के रिक्वायरमेंट ध्यान में रखनी होगी कि 60% प्लस परसेंटेज वालों को ईजिली वहाँ पे एडमिशन मिल जाएगी। ओके, तो ये बात रही course का कि कैसे मेरिट और entrance बेस्ड में क्या चीज़ें देखनी है, हमें ध्यान में रखनी है। अब आइए बात करते हैं कि अगर आपको इसका entrance देना हो तो उसके लिए कैसी तैयारी करें या कौन सी चीज़ें लेकर। तो सबसे पहले अगर आपको entrance देना है तो आपको भी ये बात पता है कि आपको प्रीवियस ईयर बहुत ध्यान में रखना है, यानी कि आपको वेबसाइट से डाउनलोड कर, मैं अपने लिंक में आपको सारे लिंक्स अवेलेबल कर दूंगी जहां से आपको इजीली इसके प्रीवियस ईयर पेपर्स मिल जाएंगे, जहां से आप इजीली ये देख पाएंगे कि कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में और उसके बेसिस पर preparation कर पाएंगे। तो आइए बात करते हैं कि syllabus कौन, क्या चीज़ें आपको पढ़नी है। तो syllabus डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे syllabus में देखेंगे microbiology entrance examination के लिए आपको ये पांच यूनिट्स यानी इसके sub टॉपिक्स भी बहुत सारे हैं, ये आपको पांच चीज़ें ध्यान में रखनी होंगी, यानी कि biochemistry, physiology and bio energetics, immunology and medical microbiology, genetics and molecular biology and economic botany. तो ये आपको ध्यान में रखना है, इसे आपको प्रिपेयर करना है। तो आइए अब टॉपिक वाइज देखते हैं कि इसमें कितने sub टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बायोकेमिस्ट्री की बात करूं तो इसमें आप पढ़ेंगे मोनोसेक्राइड्स, पॉलीसेकेराइड्स और कीटोज, ट्राइसेस, टेट्राटोस, पेंटोज, हेक्सोज, ये जो इतने भी देख रहे हैं आप यहाँ पे sub टॉपिक्स दिया है मैंने, स्टीरियो आइसोमर एंड ऑल। तो इन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे मैंने एक एक टॉपिक लिख दिया है ताकि आप इजीली इन चीज़ों को प्रिपेयर कर पाएँ। ओके, ये बायोकेमिस्ट्री के। और अगर आपको ये चीज़ें वैसे भी प्रिपेयर करनी है तो आप मेरे कोर्सेज देख सकते हैं, आपको ये टॉपिक्स पे videos ऑलरेडी हमारी वेबसाइट prepbuddy पे मिल जाएंगी। ओके, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि कैसे ये जितने भी टॉपिक हैं, काइटिन है, फैटी एसिड्स और फंक्शन उनके, और ये बिल्डिंग ब्लॉक्स एंड ऑल सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। यानी कि आपको बायोकेमिस्ट्री अगर U.G में आप ऑलरेडी केमिस्ट्री बायोकेमिस्ट्री पढ़ रहे हो तो आपको उसे बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट ब्लॉक पे आते हैं तो आप इसी में देखेंगे कि बायोकेमिस्ट्री का ये बाकी पार्ट भी है, ठीक है, ये बायोकेमिस्ट्री का ही है। Protons, function of proteins, primary structure of proteins, amino acid, general formula and all, ये ज्विटर आयन क्या होता है, या इन सब पे बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो आप इसको ध्यान में रखेंगे, यानी आप बायोकेमिस्ट्री अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। नेक्स्ट आते हैं फिजियोलॉजी एंड बायो एनर्जेटिक्स पे। तो ये एक बहुत बढ़िया टॉपिक भी है और इसमें बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा कि इसको अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि ये बहुत ब्रॉड है, इसमें बहुत syllabus है, तो बहुत sub टॉपिक्स हैं, तो इनको ध्यान में रखना है। जैसे कि थर्मोडायनेमिक्स है, थर्मोडायनेमिक्स से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो आप उसे अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। First and second law of thermodynamics, definition of Gibbs free energy, enthalpy, entropy या मैथमेटिकल रिलेशनशिप। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसके जो, जो बायो मैथ्स आते हैं, जो बायो में मैथ्स आते हैं, उन पे ध्यान रखना है। जैसे कि बायो एनर्जेटिक्स के कॉन्सेप्ट को आप बहुत अच्छे से क्लियर रखिएगा। जितने लॉज आते हैं, लॉज पे क्वेश्चन बहुत आते हैं, और अगर न्यूमेरिकल फॉर्म में जितने क्वेश्चन आते हैं उसको ध्यान में रखेंगे आप, क्योंकि उस पर बहुत क्वेश्चन आते हैं, तो उसे ध्यान में रखिएगा तैयार करते वक्त। और जितने भी फार्मूला बेस्ड है या ये मैथमेटिकल टर्म्स में चीज़ें हैं उन्हें भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और जितने भी पाथवेज टाइप हैं, जैसे कि एम पी पाथवे है, ग्लाइकोलिटिक ये ठीक है, फॉस्फोट फॉस्फेट पाथवे है या टीसीए साइकिल है, इन सब चीज़ों को भी आप ध्यान में रखेंगे। इसके छोटे छोटे टर्म्स पे अच्छे अच्छे क्वेश्चन बन जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं इम्यूनोलॉजी एंड मेडिकल microbiology. तो इम्यूनोलॉजी में आपको पूरी इम्यूनिटी की बुक, इम्यूनोलॉजी आप अगर अपने कोर्स में पढ़ रहे हैं तो उसे अच्छे से प्रिपेयर करिएगा। मेडिकल microbiology और इम्यूनोलॉजी भी बहुत अच्छा टॉपिक है, इससे बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे। ये टर्म आपको ध्यान में रखना है कि ये जितने, जैसे कि मैककॉन्टी अगर है या पीसीआर क्या है, nucleic acid probes, detection of typhoid, dengue, ये सब कैसे होता है, ये चीज़ें। तो इस पे यानी कि आपको microbiology को ध्यान में रखना है इम्यूनोलॉजी के साथ साथ। इस पे बहुत सवाल बनते हैं, जैसे कि माइक्रोब्स हैं, प्रोटोजोआ से कितने डिजीज़ होते हैं, उनके डिजीज़ की कॉज करने वाले एजेंट्स कौन है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो आप उसे यूजी में अगर अभी पढ़ रहे हैं तो उसे अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे तो हो जाएगा। नेक्स्ट, ये भी इसी के सब टॉपिक्स हैं, ठीक है, तो ये भी आप पढ़ लीजिएगा। मैंने एक एक टॉपिक यहाँ पे नोट कर दिया है ताकि आपको इजी हो preparation में, ठीक है। तो आप यहाँ से टॉपिक्स उठा सकते हैं। अगर आपके पास मटेरियल अवेलेबल नहीं है तो आप गूगल से सर्च करके भी कंटेंट निकाल के पढ़ सकते हैं, ठीक है। यानी आप इस टॉपिक पर सर्च करेंगे तो गूगल पे कंटेंट आपको इजीली मिल जाएंगे। फिर बात करेंगे जेनेटिक्स एंड मॉलिक्यूलर biology. तो जब हम जेनेटिक्स की बात करते हैं तो आपको भी पता होता है कि इससे बहुत सवाल बनते हैं, डीएनए, आरएनए या बायोटेक्नोलॉजी, इन सारी चीज़ों को मिला के बहुत से सवाल इसमें आ जाते हैं। तो आप ये यहाँ पे देख सकते हैं कि क्लोनिंग कैसे होता है, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स का क्या वर्क होता है, वेक्टर्स क्या हैं, ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में, और सेलेक्टेबल मार्कर्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। इस पे बहुत सवाल आते हैं, ओके। नेक्स्ट आते हैं इकोनॉमिक बॉटनी पे। तो इकोनॉमिक जैसे कि इकोनॉमिक कोई भी चीज़ को microbiology में यूज़ करके उससे क्या, उसके क्या बेनिफिट्स हैं, उसका क्या इकोनॉमिक वैल्यू है, ये चीज़ें इकोनॉमिक बॉटनी में आपको पढ़ने को मिलेंगी। प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक सेल और वगैरह सबके बारे में, तो आपको ये देखना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट video के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे चैनल prepbuddy पे विजिट करना ना भूलें। अगर आपको video पसंद आया हो तो ज़रूर like करें, शेयर करें, subscribe करें चैनल को। और भी जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं। Thank you.